है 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 हलो दोस्तों कैसे हो आपका स्वागत है दिरपान स्टेडी सेंटर में यहां पर जो हम करने जा रहे हैं काफी महत्वपून है फॉस्ट यह समेस्टर सेकेंड पंजाव इनवर्सिटी और हमारे समक्ष यहां पर बुक आया है अब सब्सक्राइब के अंदर का देखा जाए तो सभी बच्चों को मैप के कोशन काफी महत्वपून रहते हैं और उसमें कुछ समझ नहीं रहती हैं तो यहां पर मैं पंजाब के प्रमक्षे जो ऐखियास स्वार्ण को लाया हूं जो आपके अख्याम पॉइंट कि से काफी महत्वपून है इसमें हम पंजाब के मुक्षे इसलिए भेट चर्चा करेंगे और जानेंगे हर एक पहली को जो आपके लिए इसफ्थान रहे देखते हैं हमारा यहां पर पहला जो है पंजाब के मुक्ई अतिहासिकस्तान तरह अपना विसेस स्थान रहता है अग्रका रखता है लेकिन इसको करने से पहले आपको मैं नहीं मता दू कि अगर आप पहली बार मेरे चनल पर आये हो सब्सक्राइब कर ले और अभी तक शेर नहीं कियों तो सीर जरूर करें शेर ली दुस्रे बच्चों का केयर है और यह महतपून है कहते हैं जो बच्के स कोई कोई और जणॉर stशता है और इस लिए जरूर करता बंच है यहा और आपको सूंचने की विचार करने की वशकता है देखा जाए अगर हम बात करें पंजाब के मुक्य इतिहास स्थान तो पंजाब के मुक्य इतिहास स्थान के अंदर थनेशर का अपना एक विसेस स्थान है थनेशर देखा जाए तो कई चीजों के लिए महत्वपून माना जाता है और ये जो है थनेशर हर्यान राज्ये में स सवस्वती सागर के किनारय स्थी थनैशर में से महत्तपून या की अस्थान में सब्सक्राइख कौन से महत्तपून अस्थान बन जाता है देखा जाए तो यह कुछेत्र शिल के असbu इसलिए भी संस्कृति यहां पर मिली हुई है और यहाँ तेसे देखा जाता है और इसका नाव का अर्थाता है क्वार्थ। रोसे to मतलब कोई न कोई महतुपून गटना यहां पर अवश्य गटी है और इसलिए भी महतुपून है थनेशर का स्थापना 26 स्थापदी के में गुप्त समराज के पतन के उपरांत हुई जब गुप्त समराज खतम हुआ तब थनेशर की स्थापना हुआ और माना जाता है कि भगवान शिप के उपाशक पुषब भीती ने इसका स्थापना किया थनेशर का इसलिए इसका जो है सावदी कर जो भगवान का घर भी नाम पड़ता है हर्षवर्दन वंस पर यहां पहला शाशक था जो हर्षवर्दन था यहां पर पहला शाशक था जिसने से अपनी जो है पहला शाशक था जिसने अपनी राइसदानी थनेशर को बनाया लेकिन अपने जीजा की मृत्यू के उपरांत जो है इसने जो है इसको उसमें राज्जे में मिला लिया तो यह भी महत्पुन बात है कि एक हजार चौदा में मुहम्मद गजनी ने यहां आकर्मन भी कि और वह चक्रसौावी मंदिर को लूट कर नस्ट भी कर दिया तो यह महत्पुन बात है कि एक हजार 400 में मुहम्मद गजनी जब आकर्मन किया चुक्र स्वावी मंदियों को भी लूट कर नश्ट कर दिया अब यहाँ पर आपका कर्फूजन यह होगा कि मुहम्मद गजनवी कभी 2009 में आ रहा है कभी आठ में आ रहा है कभी 14 में कभी 13 में तो मैं आपको बता दू मुहम्मद गजनवी हमेशा भारत पे आता था आकरमन क जाता था और अपने पीछे जो हमेशा एक गुलाम साशक को यहां का गवर्णर बना कर जाता था तो महाद मुहमत गजनवी कुछ इसी तरह के कारे करता था और उसने थ्रासवर को भी नहीं बख्षा और 2014 में मुहमत गजनी ने यहां आकर्मन किया और चक्र स्वामी मंदिर को लूट कर नस्ट कर दिया और तरह के खुब धन बंदी लेकर गजनी लौटा यानि देखा जाया तो यहां कि तरह सोब जितने धन थी सब को यहां से लूट कर लिए गया यहां दारा सिकोहो के सूफी उस्तास से जो है चिल्ली का मकवरा भी है जिस पर परलियंस पस्तापत का परभाब देखा जा सकता है कहते हैं तनेशर जो है में कई सी गुरुओं का भी दर्शन दिये वह इसकी याद में यहां गुर्द्वारे भी बनाए गए हैं जैसे गु तो तनेशर इसलिए भी काफी महत्वण अस्तान बन जाता है कहते हैं 1947 में भारत के बटवारे के उपरांत यहां एक बड़ा सरनार्थी कैम्प भी लगाया गया था जब भारत आपको पता ही होगा कि 1947 में जो भारत और पाकिस्तान में बटवारा हुई थी तो बहुत सरनार थी और इसलिए भी महत्वण है इसके पास ही सहर का विकास होने लगा यानि उसके बाद जो ही सहर का काफी विकास हुआ और 23 जनवारी 1973 में एक नए जीले कुरुचेत्र की अस्थापना की गई कहते हैं कुरुचेत्र काफी महत्वण अस्थान रही और थनेशर इसका मुख महत्वण बन जाता है। के इतिहासिक अस्थान के अंतरगत हमने जो यहां पर सारे इतिहासिक अस्थानों का जो अभिस्तार पर चर्चा किया वो एक्जाइम पॉइंट अफ्यू से काफी महत्पून है हर एक वीडियो को देखना आपके लिए जरूरी बन जाता है क्योंकि यह कोशन किसी भी रूप म आपके समक्ष पर रहते हैं या आपके समकालीन रहते हैं तो यह महत्पून रहता है जितना हो सके शेर किजिए कुछ नहीं करना है यूटूब से लिंक को कॉपी करके वर्च पर लगाना है और पहली बार में चनल पर आयो पहली बार वीडियो देख रहे होगा समझ में आ और कई वीडियो से आप अन्भिकत रह जाईएगा मुझे पता है कि यह वीडियो आपके लिए काफी महत्पून है इसलिए मैं हमेशा आपको यही कहता हूं कि सोचिए नहीं चलो सब्सक्राइब करके अपने माल में सेव कीजिए